तो गाइज यह है सिर्णगर इंटरनेशनल एरपोर्ट तो गाइज आप देखो जम्मू एरपोर्ट भी कितना डेकोरेटेड है और यह तो गाइज यह है जम्मू के एरपोर्ट ऐसा कुछ है इसका बहार से लुक बहुती सुंदर हो गये तो हेलो गाइज क्या हल चाल आप सब के आई होप आप सब ठीक होंगे तो आज में जा रहा है सिर्णगर एरपोर्ट तो आपको मिलता हूं सीधा में एरपोर्ट दखाऊंगा सिर्णगर स्मार्ट सिटी का मुझे जम्मु जाने तो चलते हैं करते हैं ब्लॉग स्टार्ट लेट्स को तो गाइज यह है घदरपोरा चोक हमें लेट से एरपोर्ट है और राइट से सिर्णगर सिटी मिलती ए ड्वाट्स लाल चोक और यह एरपोर्ट रोट चलते हैं सीधा फेरेदर से तो गाइस यह है एरपोर्ट यहां से एंट्री होती है यहां से चेकिंग स्टार्ट होती है जो भी सारी फॉर्मेल्टी होती है तो गाइस पीछे स्क्योटी चेक हो गया पहला वाला वहां पर वीडियोग्राफ यह लाउड नहीं है तो वहां से हमने में निकल चुका हूं चेकिंग वैगिंग करा के अब अंदर एरपोर्ट जाना है वहां से चेकिंग होगी एक बार और तो मिलते आपको सीधा अंदर तो हुआ है ओके बाई पापा है ऐसा कुछ है यहां पर अंदर एटियम बगारा भी है चलो चलते हैं अब सीधा अंदर अंदर इसकल अंदर थे फुटार यहां से श्ख श्तर्वाण सभब करणाम यहां यहां सु准पारा भी है ऑलकल रेटेज्ग सीधा जाना तो अब यह जर एलेक्ट्रानिक चेक को रहा था तो एलेक्ट्रानिक डवाइसिस की तो मुझे एड़्जेस निवा समान एक हुड़ी मेने हाथ में रखी थी तो भी मिने एड़्जेस किया अब इतना खुला रहा गया दो हैंड बैग है और पीछे मुझे जो होता है ना लग हुड़ी में दो मुझे खुला अब इत्या गया डॉड़ी मैंट। तो गाइज यह एरपोर्ट का उपर वाले एरिया जहां पर गेट हो गए रहे है तो यहां से गेट नंबर टू गेट नंबर थ्री आगे जाद ते गेट नंबर सेवन तक है पर ही अी किछ टो जी स्थवा जडिव एकुम में से जांस और ठेको नंबर सोया है तो गाइज यह 6B गेट नमबर यहां से तो यहां से है लेफ्ट साइड जहां से मैं एरपोर्ट में अंटर हुआ था लो आपको लेफ्ट साइड दिखाता हूँ जहां पे यह एर रनवे वहां से रनवे है में स्क्योटी रीजन्स की वज़ा से वहां से नहीं दिखा पाऊंगा आपको चलो तो यह है यहां का प्रेयर रूम जहां को जहां को यहां को यहां कि आपको यहां प्रेयर रीजन्स अच्छाइ इस जम्मू एरपोर्ट एंड बहुत ही अच्छी फ्लाइट थी स्पाइस जेट थोड़ा यार वाइब्रेशन बहुत होती है स्पाइस जेट में बंदाना डर जा रहा है यह तो नहीं डरता एक अंकल बजा रहा है इतना डर गया भाई हसी निकलाई ही मुझे चलो यह रहा ही मुझे अचे है यह जो बहा है इतनी है इतनी है इतनी है आप है व्मू कि झाल नहीं है सेट मिल जाई मिल जाई भाई ख्लाइड लैंड हो चुकिया जमी में यह जबी शमाल भीच्टे लेट और मेरे पीछे तो फिकर दे एरपोर्ट से बाहर दिखातूं आपको तो गाइज आप देखो जमू एरपोर्ट भी कितना डेकुरेटेड है और ये और अमर महल पैलेस शॉप्स वगेर अभी अधर कार रेंटल भी होते है तो चलो जमू एरपोर्ट छोटा है पर बहुत ब्यूटिफल एरपोर्ट है क्योंकि एदर एकदम बहुत है रोड जैसे रिनगर में पहले ही निकलना पड़ता है वह टाइम पहले तो निकलते हैं यहां से अमरनाथ यात्रा कभी एदर रेजिस्ट्रेशन काउंटर है जो जो आते हैं यहां से एक्जेट है निकलते हैं बहुत है च कि वहां से हम एँटर होते हैं यहां से एक्जेट खोते हैं चलो फिर जाते यह एंटा है बहार तो यह एरपोर्ट का जो आप देख रहूंड सारा नेया बन दूइख यहां से एक्जेट भी निया बने हुआ पहले उद्दर से एकजेट था तो गाइज यह जमू के एरपोर्ट ऐसा कुछ है इसका बहार से लुक बहुत ही सुन्दर हो गया है यह दर है नुवेशन भी चाहर रही है निकलते हैं बहार यह सारा निया बना हुगा है यह वाला जो मूँ एरपोर्ट है चलो पकड़ते हैं कोई यॉट होग आरों निकलते हैं तो गाइस यह है सत्वार यह अरिस्पुरा रोड है तरसे अरिस्पुरा का बॉडर आता है तो यह सामने एरपोर्ट तो में जीवल जा रहो हुँ इस वक्त एक तंदर बस मिलेगी कितना समान है और हम जीवल पहुंच चुके हैं यह जीवल एरिया है जमू का इस वक्त प्विगाडी तो नहीं मिली अब में सीधा होटल में जा रहा हूँ इदर होटल मिल जाएगा एक रात रहने कल निकल जाएंगे पंजाब कित्रव इस वक्त बहुत और अधर का हीटिंग और फिर बहार आना तो गाइस में छोटा सा रूम ले लिए झाल